नमस्कार। दिनांक 27 जून 2022 का dainik rashifal लेकर हम यहाँ उपस्थित हैं। आज dainik rashifal और पंचांगीय व्यवस्थाओं के अध्ययन से पहले एक महत्वपूर्ण विषय शनिदेव की दृष्टि से संबंधित जो आधार होता है उसके साथ हम यहाँ रख रहे हैं। यहाँ आप मेष लग्न की कुंडली का उदाहरण देख रहे हैं और शनिदेव की स्थितियाँ धनु राशि स्थान में यहाँ पर दर्शाई गई हैं। शनिदेव इस नवग्रही व्यवस्था में महान्यायाधिपति की श्रेणी में आते हैं। एक ग्रह जो धीमी चाल के साथ में है, परंतु उस चाल के साथ एक ठोस आधार भी जुड़ा हुआ है। एक ग्रह जो सूर्यपुत्र है, परंतु वहीं घोर अंधकार के साथ व्यक्ति को लेकर चल के अंततोगत्वा एक अलग प्रकाशमान मार्ग जो अनुभव के साथ में दिखाना होता है, शनिदेव व्यक्ति विशेष को उस ओर लेकर जाते हैं। इसे एक उदाहरण से समझा जाए कि हम एक मैदान में खड़े हुए हैं, एक कोने में वहाँ खड़े हुए हैं। दृष्टि सीधी जब जाएगी तो कहाँ जाएगी? बिल्कुल स्पष्ट तौर के ऊपर सीधे आधार पर जाएगी। नवग्रही व्यवस्था में प्रत्येक ग्रह की जो सीधी दृष्टि है वो स्वयं से सातवें भाव की ओर जाने वाली होती है, क्योंकि वो सीधे आधार के साथ होती है। ये बाय डिफ़ॉल्ट अप्रोच सारी ही ग्रही व्यवस्थाओं की है। शनिदेव की भी सातवीं दृष्टि आप देखेंगे तो सीधी यहाँ पराक्रम भाव पर रहेगी, परंतु ऐसे प्रमुख ग्रह को दो विशेष दृष्टियां भी प्राप्त है, एक तीसरी दृष्टि और एक दसवीं दृष्टि। जब भी कोई भी स्थिति के साथ में न्याय किया जाएगा तो सूक्ष्म से सूक्ष्म, पास से पास की स्थिति को भी देखा जाएगा और दूरस्थ आधार पर भी स्थितियों को विजुअलाइज किया जाएगा। बाकी किसी भी ग्रह के साथ इतनी दूरस्थ दृष्टि नहीं जुड़ी हुई है जितनी शनिदेव के साथ में जुड़ी हुई है, और इतनी नज़दीक दृष्टि भी किसी ग्रह की नहीं है जितनी शनिदेव के साथ में है। भाग्य भाव से देखा जाए तो शनिदेव की तीसरी दृष्टि यहाँ एकादश भाव स्वयं के मूल त्रिकोण पर हो गई। सातवीं जो बाय डिफॉल्ट अप्रोच में सारे ही ग्रहों की दृष्टि है वो यहाँ पराक्रम भाव पर हो गई। तो वहीं आप ये देखिएगा कि दसवीं दृष्टि भी जो यहाँ पर षष्ठ भाव के साथ में हो जाती है। जब भी हम बारह ही भावों के माध्यम से गणना के आधार को फलादेश के स्वरूप में लेकर चलते हैं तो वहाँ पर इस दृष्टि का प्रमुख प्रभाव रहता है। उसमें भी आप ये देखिएगा कि जो शनिदेव की तीसरी दृष्टि है व्यवहारिक पक्ष के साथ में वहाँ एक अलग तरीके की बेहतरी जुड़ी हुई है। सातवीं और दसवीं दृष्टि के साथ में परिणामों की प्रवृत्ति अलग है, परंतु यहाँ जो तीसरी दृष्टि है उसके साथ में जो लाभ के आधार होते हैं, जो कर्म हाल ही में किए गए हैं और उनका जो फल भोगना होता है, उसकी जो प्रवृत्ति निकल कर आती है, किसी भी तरीके की फल की अपेक्षा के बिना जो कर्म किए गए उसके साथ जो फलाफल निकल कर आते हैं, वो यहाँ पर शनिदेव की तीसरी दृष्टि के प्रभाव के साथ बहुत गहराई से जुड़े होते हैं। कई बार लोग कहते हैं इस मुनाफे के बारे में सोचा ही नहीं था, या न जाने कहाँ से निकल कर आ गया, ईश्वर की कृपा है। वो जो प्रतिबिंब है इस तरह से सामने निकल कर आने वाला होता है। तो वहीं पर जो सातवीं दृष्टि है उसके साथ व्यक्ति को संघर्ष देने की अनूठी ताकत है। शनिदेव की सातवीं दृष्टि जिस भी भाव के ऊपर होगी वहाँ से व्यक्ति के लिए निरंतर संघर्ष निकल कर आते हैं। यदि शनिदेव की दृष्टि स्वराशि स्थान पर है यानी मकर और कुंभ पर है सातवीं, अन्यथा इनकी दृष्टि अपने उच्च राशि स्थान यानी तुला पर है। जब मेष में होंगे नीचस्थ होंगे परंतु दृष्टि तुला पर रहेगी, तो ऐसी प्रवृत्तियों के साथ में एक अनूठी ताकत व्यक्ति को सकारात्मक संघर्ष के माध्यम से मिलने वाली होती है। और वहीं दसवीं दृष्टि के साथ में निरंतर चलते हुए संघर्ष सामने निकल कर आते हैं, जो व्यक्ति को लंबे समय तक एक ऐसी स्थिति के साथ में जोड़कर रखते हैं जहां से कई बार ये लगने लगता है कि क्या परिणाम निकल कर आएंगे। थोड़ा सा और गहराई से इस स्थिति को देखा जाए तो ये बात स्पष्ट होने लगती है कि शनिदेव जब यहाँ ऋण भाव को, शत्रु भाव को और एक तरह से सिक्स्थ हाउस के अप्रोच को देखने वाले होंगे, तो यहाँ पर आप ये देखिएगा कि कोई भी फाइनेंशियल बर्डन बना, अब वो लंबे समय तक व्यक्ति विशेष को संघर्ष करवाता है, जिससे कि वो व्यक्ति जान पाए कि अब ऐसे बर्डन को बढ़ाने की तरफ नहीं जाना है। शत्रुवत स्थितियाँ बनी, वो भी लंबे समय तक साथ चलती है, जिससे व्यक्ति जान पाए कि कहीं ना कहीं फ्लेक्सिबल रहना और अपने कार्य के साथ में संलग्न रहना आवश्यक है। और इसी के साथ में ये भी व्यक्ति जान पाता है कि खान पान पर नियंत्रण कैसे रखना है, अनुशासित कैसे रखना है, अन्यथा जीवन में स्वास्थ्य भी कई बार संघर्ष की प्रवृत्तियों को लेकर आते हैं। तो शनिदेव की तीसरी दृष्टि कहाँ है, सातवीं दृष्टि कहाँ है, दसवीं दृष्टि कहाँ है, ये एक बार ज़रूर देखा जाए। और जो ये परिभाषा हमने आपके सम्मुख रखने का कार्य किया है, जब आप अपनी कुंडली के साथ में इसको यूटिलाइज करके देखते हैं तो काफ़ी हद तक अलग तरीके की क्लैरिटी सामने निकल कर आने वाली होती है। जहाँ शनिदेव विराजमान और चलायमान है जन्मकालिक आधार पर, वहाँ की स्थितियाँ की चर्चा हम आगे और करते चले जाएंगे। तो ये था दृष्टि संबंध का शनिदेव के साथ में प्रभाव। हम चर्चा करते हैं 27 जून 2022 के dainik rashifal की। सोमवार, चंद्रमा आज भी वृषभ राशि स्थान में ही, आषाढ़ मास कृष्ण पक्ष वर्तमान समय अंतराल में चलायमान है, तो वहीं रोहिणी नक्षत्र ये परिधि आधार है। और हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। धनागमन में यहाँ आपके लिए स्थिरता बनी हुई है। बिजनेस के प्रोस्पेक्ट्स के साथ में एक अलग तरीके की पॉजिटिविटी सामने निकल कर आ सकती है।
जो कम्युनिकेशन के साथ में आपके स्किल्स है वो आपको सपोर्ट देती चली जा रही है। ये भी आप गौर कीजिएगा कि छोटी-छोटी बातें जो बारंबार आपके लिए व्यवधान उत्पन्न कर रही थी, वहाँ से भी आपके लिए काफ़ी हद तक नियंत्रण आता चला जाएगा। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में आप किसी भी तरीके के निवेश को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो वहाँ पर भी ये समय विशेष आपके लिए बहुत अच्छे से सहयोगी बना हुआ है। ये गौर करने की आवश्यकता है कि आपने जो फिज़िकल लेवल के ऊपर कोई भी एक्सरसाइज आदि का रूटीन शुरू किया है उसको आप बहुत अच्छे से बनाकर चलने वाले रहें, उसमें कोई भी गैप नहीं निकल कर आए, अन्यथा एक बार रूटीन टूटा और लंबे समय के डिस्टर्बेंसेस सामने आ गए। भाग्य का सहयोग जब हो और किसी भी इंटरव्यू आदि की तरफ जा रहे हों तो हम अपनी पूरी ही ऊर्जा के साथ में उस ओर चलने का प्रयास करते चले जाएं। गृहस्थ का और पारिवारिक जनों का सहयोग आज देखते ही बनता है। वृषभ राशि, आत्मविश्वास में यहाँ आपके लिए वृद्धि बहुत अच्छे से रहने वाली है। गृहस्थ पक्ष का सहयोग भी यहाँ आपके लिए बना रहने वाला होगा। यहाँ बिजनेस में कोई भी बड़ी डील को आप फाइनलाइज करने की ओर जा रहे हैं, सोमवार का तय समय अंतराल सामने है और उसके साथ में आप अपनी ऊर्जा के साथ हैं। जितना डिसिप्लिन के साथ आज आप चलने वाले होंगे उतनी ही बेहतरी स्वयं के लिए आप लेकर आते चले जाएंगे। बिजनेस पार्टनरशिप हो या अन्य कोई भी स्थिति, एक अलग पॉजिटिव नोट यहाँ कंटिन्यूअस बेसिस के ऊपर आपके सामने रहता हुआ नजर आता है। ये भी आप गौर कीजिएगा कि इस समय की प्रक्रिया के साथ में चलते हुए आप यदि मेडिकल फील्ड के साथ में जुड़कर कुछ नया करना चाहते हैं उस ओर बढ़ सकते हैं। मिथुन राशि, खर्चों पर नियंत्रण रखने का पूरा पूरा प्रयास आप करें। गृहस्थ पक्ष के साथ छोटी छोटी बातों में उलझने से बचने की आवश्यकता रहेंगी। जो यात्राएं आकस्मिक तौर पर सामने निकल कर आती हैं उनसे भी आप दूरी बनाकर चलने का प्रयास कीजिएगा। तो वहीं बुध प्रधान राशि के जातकों के लिए यहाँ पर जो भाग्य का सहयोग उस स्तर पर नहीं है, इसी वजह से बड़े निर्णय को टाल कर रखने की ज़रूरत आपके लिए बनी हुई है। भूमि संबंधित कामकाज हो या कोई भी ऐसा कार्य जो आपके लिए लंबे समय से अटकाव की ओर था, आज भी बहुत ज़्यादा कोशिशें वहाँ करने से आपको बचना चाहिए। वहीं कर्क राशि, लाभ के सिरों में यहाँ आपके लिए बहुत अच्छे से वृद्धि के स्तर नज़र आने वाले होते हैं। तो वहीं आप ये भी देखिएगा कि यात्राओं से संबंधित कामकाज को बढ़ाया जा सकता है। संतान पक्ष का सहयोग आपके साथ बना रहेगा। शेयर मार्केट संबंधी निवेश सुबह ग्यारह बजे से लेकर दोपहर दो बजे तक अति उत्तम कहे जाएंगे। उसमें भी जो अभिजीत वेला रहती है वो और ज़्यादा अच्छी है। तरल पदार्थ संबंधी कामकाज में किसी भी बड़ी शुरुआत की ओर बेहद अच्छे से बढ़ा जा सकता है। यहाँ आपसे हम निवेदन करेंगे कि किसी भी तरीके के कामकाज के साथ में आपको नएपन के साथ में शुरुआत करनी है तो आप अपनी ऊर्जा को बहुत अच्छे से बनाकर रखिएगा और लोगों के भ्रम और बहकावे में आने से आपको पूर्णतया स्वयं को रोकना चाहिए। वहीं सिंह राशि, आजीविका का कोई भी नया माध्यम यदि आप विकसित करके चलना चाहते हैं तो वहाँ पर आपके लिए सपोर्टिव बेस बना हुआ है। इच्छा शक्ति का अभाव दूर दूर तक भी नहीं है, तो वहीं पर मानसिक सुख की स्थितियों में यहाँ आपके लिए वृद्धि बहुत अच्छे से बनी हुई है। क्षमताएं पूरे तरीके से आपको सहयोग देने वाली रहेंगी। तो आप ये भी देखिएगा कि यहाँ के अंतराल में चलते हुए आपके लिए पिता के साथ छोटी-छोटी बातों में कॉन्ट्राडिक्शंस निकल कर आने वाले हो सकते हैं, उससे भी दूरी बनाकर रखने की पूरी पूरी आवश्यकताएं हैं आपके लिए। सिंह राशि के जातकों को चाहिए कि स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों में जो लाभ मिला है उसको निरंतर अपने साथ में कैरी करके आप बढ़ते चले जाइएगा, जिससे कि अधिक बेहतरी आपके साथ बनी रहने वाली हो। यहाँ निवेदन कि शिव उपासना के साथ में दिवस की शुरुआत करें। मन के भीतर जो भी भय बैठे हुए थे वो दूर हटते चले जाएंगे। कन्या राशि, भाग्य का सहयोग आपके साथ बहुत अच्छे से यहाँ पर मौजूद है। छोटी-छोटी बातों में स्वयं को अटकाव की प्रवृत्तियों के साथ लेकर चलने से आपको बचना चाहिए। बिजनेस में कोई भी बड़ा निर्णय लेने की तरफ आप जाना चाहते हैं, ये समय विशेष आपके लिए सहयोगी रहने वाला होगा। तो वहीं ये निवेदन है आपसे कि कोई भी व्यक्ति विशेष यहाँ आपके साथ में विद्रोह की प्रवृत्तियों को लेकर चल रहा है, कुछ समय के लिए इग्नोरेंस की भी रिक्वायरमेंट होती है। उसी मूल मंत्र को अपने साथ आप अपनाकर चलें। और वहीं कन्या राशि के जातकों से निवेदन कि यहाँ पर जो आप एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज, आउटसोर्सिंग संबंधी कामकाज के साथ में अपने हस्तक्षेप को तेज़ी से बढ़ाना चाहते हैं, वहाँ अपनी ऊर्जा को बहुत अच्छे से गतिमान करते चले जाइएगा। बेनिफिट की अप्रोच साथ में रहेगी। तुला राशि, और रिसर्च संबंधी कामकाज में यहाँ आपके लिए बहुत अच्छे से बेहतरी बनी हुई है। छोटी-छोटी बातों में किसी भी तरीके की घबराहट को अपने साथ आप रखने से बचने वाले रहें। और वहीं पर आप ये भी देखिएगा कि जो कार्य व्यवस्थित तौर पर आपके साथ में चल रहे थे, आज कहीं ना कहीं उनमें थोड़े से अटकाव जब निकल कर आते हैं तो मन को आप बहुत ज़्यादा व्यग्र करने वाले नहीं रहें। तुला राशि के जातकों को चाहिए कि यहाँ आप पारिवारिक जनों के साथ किसी भी कार्य की शुरुआत कर चुके हैं तो बारंबार गलतियों के सिरों को अपने साथ जोड़ने से आपको बचने का प्रयास करना चाहिए, उसी में बेहतरी संलग्न रहने वाली रहेगी। वहीं वृश्चिक राशि, व्यापारिक जीवन में आज पूरा ही दिन आपके लिए सकारात्मक है। जितना अधिक समय आप व्यापार के साथ बिताने वाले होंगे, उस कार्य क्षेत्र के साथ बिताने वाले होंगे, उतना ही फाइनेंशियल गेन एस्टेब्लिश करते चले जाएंगे। आज आपकी मृदुभाषिता, और साथ ही साथ में व्यवहारिक आधार के ऊपर लोगों से जुड़ाव एक नई आभा आपके साथ लेकर चल रहा है। सप्ताह की शुरुआत में ही एक अलग तरीके की पॉजिटिविटी का बेस आपके साथ है। तो वहीं ये निवेदन है आपसे कि आप जो कहीं ना कहीं स्वयं को भ्रमित महसूस कर रहे थे, जब उससे दूर होकर आप चल रहे हों तो ये प्रक्रिया आपको और ज़्यादा सपोर्ट देती चली जा रही है। यानी कि भ्रम से दूर स्पष्टता के आधार आपका स्वागत करते चले जा रहे हैं। यहाँ पर मंगल प्रधान राशि के जातकों से निवेदन कि रक्त संबंधी विकारों से आप सावधान रहिएगा। वहीं धनु राशि, सोच में छोटी छोटी बातें जो कई बार दुविधाएं देती है उससे आप संभलें। लोगों के द्वारा आपको यहाँ बहुत बड़े फियर्स सौंपे जा सकते हैं, आप उनको स्वीकार करने से बचें। एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज यहाँ नए आधार आपको दे रहा है, एक अलग पॉजिटिव बेस है। इंस्टेंट अप्रोच में कोई भी डिसीजन लेना होता है, बढ़ने से पहले एक बार जो भी हितैषी जन है उनसे एक बार चर्चा ज़रूर आप कर लीजिएगा। तो वहीं आप ये भी देखिएगा कि यहाँ प्रबंधन संबंधी कामकाज में बड़े निर्णय अकेले बूते लेने से आपको पूर्णतया बचने का प्रयास करते चले जाना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकल फील्ड के साथ में भी एक अलग पॉजिटिविटी आपके साथ बनी रहने वाली रहेगी। मकर राशि, क्षमताओं में यहाँ बहुत अच्छे से वृद्धि बनी हुई है। लाभ के सिरे निरंतर अंकित होकर आगे बढ़ रहे हैं। भाग्य का सहयोग आपके साथ में बहुत अच्छे से गतिमान है। तो वहीं निवेदन करना चाहेंगे आपसे कि यात्राओं से संबंधित कामकाज में जितना तीव्रगामी होकर आप आगे बढ़ सकते हैं उतना बढ़ते चले जाइएगा। और इस समय की प्रमुख विशेषता यह है कि जो लोग लंबे समय से आपके सहयोग के साथ नहीं थे उनका सहयोग आपको यहाँ प्राप्त होता चला जाएगा। और वहीं पर आपको चंद्रशेखर अष्टकम और रुद्राष्टकम के पाठ के साथ में दिवस की शुरुआत करनी चाहिए। मन के भीतर की ऊर्जा के भाव और अच्छे से केंद्रित होते चले जाएंगे। वाहन संबंधी किसी भी निर्णय की ओर आप अपने हस्तक्षेप को बढ़ाना चाहते हैं, वहां पर भी समय आपके लिए सहयोगी है। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि के जातकों के लिए यहाँ आज जो कई बार आकस्मिक तौर के ऊपर निराशाओं के क्षण आते हैं वो परेशान कर सकते हैं, उससे आप संभलें और उससे जो बाउंस बैक करने की अप्रोच होती है वो शाम के समय तक निकल कर आ सकती है। स्वयं को स्थिर करके चलने की आवश्यकता है। और वहीं पर आपसे निवेदन करना चाहेंगे कि खान पान पर आप नियंत्रण रखिएगा। वायु संबंधी जो विकार होते हैं, गैस्ट्रिक ट्रबल्स जो होती है वो डिस्टर्ब कर सकती है। नौकरी हो या व्यापार, आज आकस्मिक तौर पर निर्णय लेने से आपको संभलने का प्रयत्न करते चले जाना चाहिए। गृहस्थ पक्ष के साथ भी यहाँ व्यवहारिक प्रवृत्तियां बनाकर आप रखिएगा, मनमुटाव नहीं बढ़ने पाए ये ध्यान रखें।
वहीं बृहस्पति प्रधान मीन राशि, यहाँ पराक्रम में वृद्धि आपके लिए बहुत अच्छे से बनी हुई है। भाग्य का सहयोग रहने वाला होगा। आध्यात्मिक चिंतन आपको अपनी ताकत के साथ में लेकर चल रहा है। यहाँ संतान पक्ष हो या फिर गृहस्थ पक्ष, पारिवारिक जनों के साथ जो भी आप निर्णय ले रहे हैं एक बार उनसे चर्चा जरूर होती चली जाए। कोई भी इंटरव्यू कॉल सामने आता है उसको सहृदयता के साथ में स्वीकार करना, प्रिपरेशन के बेस के साथ में बढ़ने की रिक्वायरमेंट्स को अपने साथ में रखना पॉजिटिव रहेगा। शेयर मार्केट संबंधी निवेश भी यहाँ बेहतरी को दर्शाते चले जाएंगे और वहीं पर कंठ संबंधी कामकाज में भी विजय की आभा आपके लिए बहुत अच्छे से बनी हुई है। तो ये था 27 जून 2022 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।